श्री सदगुरु महाराज की जय। गगन धार गंगा बह, कह संत सुजाना हो। चढ़ सुरती सरवर गई, शशि सूर ठिकाना हो। बिरले गुरुमुख पाइया, जिन शब्द पिछाना हो। सहस कँवल दल पार में, मन बुद्धि राना हो। प्राण पुरुष आगे चले, सोए करत बखाना हो। विमल विमल बानी उठे, अद्भुत समाना हो। निर्मल वास निवास में, कर कर कोई जाना हो। Tulsi तलब तलबी करे, नित सूरती निशाना हो। आंड अलख लखी है सोए, चढ़ कर धरि ध्याना हो। गगन धार गंगा बह, कह संत सुजाना हो। भावार्थ, अच्छे ज्ञान वाले संत कहते हैं कि अंतर के आकाश में पवित्र प्रकाश और शब्द रूपी गंगा की धाराएं बहती हैं। चंद्रमा ईड़ा नाड़ी और सूर्य पिंगला नाड़ी के मिलन स्थान दशम द्वार आज्ञा चक्र केंद्र बिंदु होकर सुरत सरोवर निज मंडल कैवल्य मंडल चली गई। गुरु की आज्ञा के अनुसार आचरण करने वाले और उनकी युक्ति के अनुकूल अभ्यास करने वाले वे ही विरले साधक उस सरोवर को प्राप्त करते हैं, जो अनहद ध्वनियों के बीच सार शब्द की पहचान करके उसमें अपनी सूरत को संलग्न कर पाते हैं। सहस्र दल कमल के पार में त्रि अर्थात त्रिकुटी में मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार ये चारों अंतर की इंद्रियां लय को प्राप्त हो जाती हैं। इन चारों अंतर की इंद्रियों को त्रिकुटी में पीछे छोड़कर प्राण पुरुष अर्थात सूरत चेतन आत्मा ऊपर उठती है। वही ऊपर के मंडलों के हाल बहिर्मुख होने पर बयान करती है। अंतर का आकाश शून्य बड़ा आश्चर्यजनक है। वहां पवित्र और मीठी मीठी अनेक प्रकार की अनगिनत ध्वनियां उठती हैं। अंतर के आकाश ब्रह्मांड में निवास करने पर पवित्र करने वाली सुगंध उठती है, अनुभूत होती है। जो बारंबार ब्रह्मांड में प्रवेश करने का अभ्यास करता है वही उक्त बात को जान पाता है। संत तुलसी साहब कहते हैं कि मैं अपना, मैं अपने साधनाभ्यास के लिए सदगुरु से यह पारिश्रमिक मांगता हूँ कि मेरी सूरत हर पल अपने निशाने, लक्ष्य, सार शब्द में लगी हुई रहे। फिर वे कहते हैं कि जो ध्यानाभ्यास के द्वारा अंतर के आकाश में चढ़ेगा वही अलख ब्रह्मांड, अरूप ब्रह्मांड, शब्द मंडल में प्रवेश पा सकेगा। व्याख्याकार संत छोटेलाल दास जी महाराज। श्री सदगुरु महाराज की जय।